हेलो आड़ोवाद और वेलकम दिस्टैडी प्राक्टिकली तो आज का टॉपिक है वील ओफ रिटेलिंग तो आज की वीडियो में हम लोग वील ओफ रिटेलिंग क्या होता है किस ने डेवलप किया था फिर उसकी बाद क्या प्रॉपर है मतलब जो डाइग्राम है उसके उसक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पीपीटी का वैल्यू है दस रुपए तो दस रुपए के साब से यार जस्टिफीबल रेट है तो आप जाकर करके चाहो तो अगर जरूरत आपको तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हो तो फिर चलो यार जल्दी से वीडि है जो कि आपको मैलकॉम पी मेकनायर ने दिया था 1931 में ठीक है तो वो बंदा को ने यार वो बंदा वो है जो कि 40 साल के आसपास हावर्ड युनिवर्स्टी में पढ़ाया चुका है तो उसने ये चीज थियोरी को दिया था तो ये थियोरी क्या कहती है ये एक इस एक तरह से दिया गया जाता है ठीक है तो ये एक ऐसा थियोरी है जो कि आपको बताता है कि जो रीटेलर होते हैं उनका जो चेन होता है वो कैसे काम करता है यानि कि जब वो मार्केट में एंटर करते हैं तो वो क्या करते हैं और उसको जैसे जासे वो बड़े होते हैं त it states that it states actually the behavior of a retail organization while entering into the market and further how it behaves after becoming the leader in the market अगर आपको यादगर के लिखना हो तो basically यह है यह मैंने अपने definition एक अपने से जो समझा हुआ वो मैंने आपको बता दिया आप यह भी लिखोगे तो कोई गलत नहीं कहा सकता है इस चीज़ को ठीक है तो यह आपका होता है अब बात करते है वील ओ रिटेलिंग है क्या तो यह डाइग्राम आप देख सकते हो सीरा यह डाइग्राम है वील ओ रिटेलिंग का तो बहुत सारे जैसे लाइप प्रोड़क लाइफ साइकल होता है इंडर्सी लाइफ साइकल होता है तो जैसे वो सब चलते है वैसे यह भी ह तो कोई ऐसा hard and fast नहीं है जो कि आपको समझ में नहीं है, simple है कि जो भी एक retail organization जब घुसता है market में, मान के चलिए कि कोई किराने का area है, जहां पर खाली किराने की दुकान है, अब आपको खोल दी है माँ पर कोई किराने की दुकान, तो आप क्या strategies अपना होगे, that is all about wheel of retailing, तो इस example को हम लोग पकड़ के लेके चलेंगे, तो इसी example से समझने का कोशिश भी करिएगा, तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले होता है, entry phase, entry phase में क्या होता है, आपने दुकान खोल दी माँ पर, अब customers को कैसे attract करोगे, customers को attract करने का simple तरीका होता है, शुरुआत में के सम होती है, वो low price, low margins रखके, low profits रखकर के operate करना शुरू करती है, यह पहला phase होता है, phase 1 बिसको का जाता है, फिर उसको बाद second phase आता है, आपका growth stage, growth stage में क्या होता है, आप धीरे धीरे price बढ़ाते हो, ठीक है, धीरे धीरे अपने profit बढ़ाते हो, घर तो चलना नहीं है, भाई, कम खर्चों से, कम profit से, तो इसलिए आप धीरे धीरे profit बढ़ाते हो, धीरे धीरे margin बढ़ाते हो, धीरे धीरे समान की quality बढ़ाते हो, ठीक है, अब of course ही बात है, आप पहले low rate में बेच रहते हैं, तो अच्छी quality तो नहीं बेचोगे, of course, कहीं ना कहीं अगर आप यह हो सकता ह किया और आपने customer का retention पाया, आपने audience गें किया अशुरुवात में, फिर जैसे जैसे आपने growth किया, आपने थोड़ा सा बढ़ा किया, अपने margin बढ़ाया, अब आप अशुरुवाद आटा 280-90 में देते हो, ठीक है, ऐसे आपने growth किया, फिर उसको जाता है maturity stage, ठीक है, अब इसके बाद आप सीधा high profit, high margin रखते हो, अच्छे product रखते हो, आप सस्ता समान नहीं बेच रहे, यह सस्ता समान भी बेच रहे, तो उसमें भी टगड़ा profit लेके बेच रहे, ठीक है, यह होता है third maturity से, जो कि इद्दम maturity आ गई है, अब आप पूरा अच्छे customers को target कर रहे अच्छे margins रखे, बेच रहे हो समान, अच्छा stock बढ़ा लिया, बड़ी दुकान कर ली, ज्यादा staff है, यह हो जाता है आपका maturity stage, ठीक है, last आता है आपका, क्या, जो आता सब में decline stage, और क्या declining, तो यह declining क्या होता है, यहाँ पर यह नहीं है कि जो आपने दुकान खोली वो अब किसी और ने enter किया है, वही growth, entry stage लेकर, entry stage में वो क्या करेगा, वही चीज़ करेगा, समान सस्ते दाम पे, कमरेट में बेचने लगेगा, that is the declining stage, जहाँ पर आपका वो sale जा करके थोड़ा मोड़ा खा जाएगा, अब यह जरूरी नहीं कि आपने decline कर लिया, जरूरी नही कि आप decline कर जाओगे, maximum cases में देखा जाता है, बंदे बने रहते हैं, लेकिन कहीं है कि उसका जो part of sale होता है, वो नए बंदे attract करने लगते हैं, अब उसके बाद फिर उस पर depend करता है, कि वो कैसे अपना आपको grow कर रहा है, फिर maturity रह रहा है, या बने रह रहा है, तो वो आप जाओ तो इसको download कर सकते हो, ठीक है, नीचे description में आपको link मिल जाएगा, अब point आता है कि यार क्या क्या strategies follow की जाती है, अब strategies से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, कि ये जो पूरा growth आपको मैंने बताया, 4 phases जो बताएं, entry, growth, maturity और decline, ये 4 phase को 3 stages में भी बाटा जाता है, ठीक है, पहला होता है आपका innovation stage, दूसरा होता है trading up, और 3rd होता है vulnerability phase, ठीक है, तो ये 3 हो क्या है, मतलब कि innovation stage हो गया है, जहां पर आप समान लेकर क्या हो, नहीं नहीं, समान लेकर, low rate में बेच रहे हो, पिर उसके बाद आप जाते हो, trade up phase में, trade up में क्या होता है, जहां पर आप समान दीरे दीरे अच्छा करने लगते हो, थोड़ा profit बढ़ाते हो, थोड़ा margin बढ़ाते हो, पिर उसके बाद थोड़े थोड़े आपके fix customers हो जाते है, तो वो सब ये होता है, पिर उसके बाद आता है आपका vulnerability phase, vulnerability phase में क्या होता है, आपका decline करना शुरू कर कहीं ना कहीं या लादज भी आता है, कहीं खर्चे भी है अपने बंडे के, तो ये सारी चीज़े भी उसको देखनी होती है, ठीक है, so these are the three stages also defined in the wheel of retailing, अब बात कर लेते हैं तीन strategies की, तो ये तीन strategies आती है, low end, mid end और high end strategies, ठीक है, ये क्या है, ये तीनो strategies है, जो की ये innovation stage था, आपने क्या कि आपने समान कम rate बाला लाया, थोड़ा margin घटा करके बेचा समान, ठीक है, कस्टमर्स को attract किया, तो ये आपका low end media, low end strategies होती ही, जहाँ पे आप कम rate, कम margin बेच करके, ज्यादा audience को cater करने का कोशिश करते हो, second आता है, आपका mid end strategy, mid end strategy होता है, जहाँ पे ये mid end strategy होती है, जहाँ पे कि आप चारे हो कि हाँ यार अब ये चीज तो हो रही है, थोड़ा सा और इसको अच्छे से करने का कोशिश करते है, ठीक है, ये mid end strategy है, जो की बंदा follow करता है, तो लास आती है आपकी high end strategy, ये third है, ठीक है, तो ये high end strategy तब आती है, जब customers जो आप पूरा एकदम हो दा है, पूरा एकदम अपने maturity stage पर रहें, पूरा एकदम भर, पूर एकदम मांचे चली 10-20, आप उस एक दुकान से उट करके, आपने 10-20 पूरे share में दुकाने खुल ली है, तो अब ये कहा है कि आप एकदम पूरे high end हो, अब आप समान एदम एक margin cut पे ब पाए, तो ये चीज़े high end strategies में आती है, तो ये है total overall wheel of retailing, अगर आप इसको example से समझना चाहे है, नॉर्मल start-up के भाशा में, तो आप इसको Zomato's विगी सभी समझ सकते है, कि Zomato ने क्या किया, जब उसको घुसना था, एक ऐसे industry में जहाँ पे खाली, जो मलब restaurant skater थे, लोग को अभी भी आदत बनी हुई है, तो धीरे धीरे लोग यूज़ कर रहे है, अब उस 30 को और 20-10 पे ले गए, ये एकदम high end strategy है, यहाँ पे, बंदा एकदम पूरा, मनला एकदम निचोड लिया, जो मैट आप ट्राई कर रहा है कि अब हम profit में आएंगे, अब हम least profit देंगे, एक तो rate बढ़ा करके बोलेंगे, और उपर से least discount देंगे, तो जाधा है, जिससे हम लोगो profit हो, अब declining stages का तब आएगा यार, जब कोई नया competition market में इंटर कर जाए, थोड़ा सा मुश्किल होगा, बिल्कुल awkward सी बात है क्योंकि highly invested Zomato company है, तो billion dollar का यार हो चुगा है, अब त लिक का तो नीचे comment करके या Instagram, LinkedIn पर आ करके मुझे message कर सकते हो, और जैसा मैंने बताया, description में आपको important websites के links, और साथ में PPT at only rupees 10 आपको मिल जाएगा, तो आप चाहो तो उसको जा करके देख सकते हो, मिलते हैं तब तक हो यार ऐसी interesting से वीडियो में तब तक के लिए, बाए ब लिए मात्रम